Ravindra Jadeja ने Sarfaraz Khan को Run-Out करवाया। फिर कप्तान Rohit Sharma को इतना गुस्सा आया कि उन्होंने कर दी ये हरकत। जी हां, अपने डेब्यू मैच में, अपनी जिंदगी के पहले ही मैच में Sarfaraz Khan तेजी से अपने पहले शतक की ओर बढ़ रहे थे। 48 गेंद में अर्धशतक लगाकर तीसरे टेस्ट में इंग्लैंड की परेशानियां बढ़ा रहे थे, लेकिन Ravindra Jadeja के साथ एक गलतफहमी के चलते वो Run-Out हो गए। एक तेज सटीक थ्रो ने नॉन स्ट्राइक एंड पर उनका खेल खत्म कर दिया। Sarfaraz Khan क्रीज पर वापस नहीं लौट पाए और छाछठ गेंद में बासठ रन बनाकर नम आंखों के साथ पवेलियन लौटने लगे। स्टेडियम में मौजूद फैंस इस Run-Out से मायूस थे। टीवी पर नजर गड़ाए दर्शक भी विश्वास नहीं कर पा रहे थे कि Sarfaraz Khan आउट हो गए हैं। और उधर ड्रेसिंग रूम में मौजूद टीम इंडिया के कप्तान Rohit Sharma का रिएक्शन भी देखने लायक था। Rohit Sharma ने गुस्से में झल्लाहट में अपनी कैप सिर से निकालकर फेंक दी और भर भर कर Ravindra Jadeja को गालियां दी। Ravindra Jadeja के लिए उनका गुस्सा कैमरे पर साफ तौर पर देखा जा सकता था। आपको बता दें, इस घटना की वीडियो कुछ ही समय में सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। लेकिन आखिर पूरा मामला क्या था, कैसे Run-Out हुए Sarfaraz Khan, आइए ये आपको बताते हैं। आपको बताते हैं पूरी कहानी विस्तार से। तो दरअसल हुआ ये, इक्यासी ओवर्स में भारत का स्कोर चार विकेट के नुकसान पर तीन सौ दस रन हो चुका था। Ravindra Jadeja अपने चौथे टेस्ट शतक से सिर्फ एक रन दूर थे, तो सरफराज बासठ रन पर नाबाद थे। काफी देर से नाइंटीज में खेल रहे Ravindra Jadeja शतक के लिए छटपटा रहे थे, लेकिन इंग्लैंड के गेंदबाज उन्हें कोई मौका नहीं दे रहे थे। तभी Ravindra Jadeja ने जेम्स एंडरसन के ओवर की पांचवी बॉल पर मिड ऑन की ओर शॉट खेला, जो सीधा फील्डर के पास गया। यहां पर पहले तो Ravindra Jadeja ने Sarfaraz Khan को सिंगल के लिए बुलाया और फिर अपना मन बदल लिया। इस वजह से Sarfaraz Khan क्रीज पर वापस नहीं लौट पाए और मार्क वुड ने नॉन स्ट्राइकर एंड पर एक सटीक थ्रो मारा और स्टंप्स बिखेर दिए। बस इस तरह Sarfaraz Khan Ravindra Jadeja की वजह से Run-Out हो गए। अब आप बताइए, आपके हिसाब से क्या सच में गलती Ravindra Jadeja की थी या नहीं? आपकी जो भी राय है आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। फिलहाल हमारी इस रिपोर्ट में अभी के लिए बस इतना ही। cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए देखते रहें CRIC Informer. अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।